जय राम, जय सिया राम, जय हो Bageshwar Dham Sarkar. मेरे प्यारे सभी भक्तों, आज इस वीडियो में हम लोग जानेंगे, यदि आप अपने जीवन में बहुत अधिक परेशान हो, कर्ज से मुक्ति पाना चाहते हो, पैसों की तंगी है, तो बस आप इस hari_ilayachi का उपयोग सही तरीके से यदि आप अपने जीवन में कर लेते हैं तो बस आपको हर प्रकार के समस्याओं से मुक्ति मिल जाएगी। वैसे hari_ilayachi का उपयोग हम सभी लोग भोजन में तो करते ही करते हैं ताकि भोजन का स्वाद बढ़ा सके, भोजन स्वादिष्ट हो सके, लेकिन इस अनोखे तरीके से यदि आप hari_ilayachi का प्रयोग अपने जीवन में कर लेते हैं ताकि आपका जीवन सुखमय हो सके, पैसों की तंगी से मुक्ति पा सके, दरिद्रता जन्मों जन्मों की खत्म हो जाए और आपके घर में माता लक्ष्मी का वास हो जाए। तो चलिए हम सभी लोग जान लेते हैं आखिर hari_ilayachi का उपयोग अपने जीवन में सुख शांति बढ़ाने के लिए कैसे करते हैं। लेकिन उससे पहले मैं चाहता हूं कि यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें, उसके बगल में बेल आइकन आएगा उस पर ऑल जरूर प्रेस करें ताकि आप हमारे सभी प्रकार के वीडियो का नोटिफिकेशन जो ज्ञान वाले हैं आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए हम सभी लोग शुरू करते हैं। वैसे hari_ilayachi का प्रयोग करने से धन की कभी नहीं कमी होगी। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार कहा जाता है कि जिसके भी जीवन में समस्याएं रहती है, आर्थिक तंगी रहती है, अर्थात उसका ग्रह जो कभी शांत नहीं रहता, उसका ग्रह मजबूत नहीं है, उसका ग्रह अशांत है, उसका ग्रह कमजोर है, तो ग्रह दोष लगा रहता है। इस वजह से उसके जीवन में अनेक प्रकार की समस्याएं लगी रहती है। इस वजह से ग्रह को प्रभावित करने के लिए, ग्रह दोष समाप्त करने के लिए आप इस hari_ilayachi का उपयोग करिएगा। वैसे hari_ilayachi खाने का स्वाद तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, खाने के स्वाद के साथ साथ खुशबू भी बढ़ा देता है। लेकिन यदि आप इस अनोखे तरीके से इस hari_ilayachi का उपयोग अपने जीवन में कर लेते हैं, इस तरीके से कर लेते हैं, आपके जीवन में धन दौलत तथा माता लक्ष्मी का वास जन्मों जन्मों के लिए आपके घर में हो जाएगी। माता लक्ष्मी आपके घर से कभी नहीं जाएंगे। इसलिए आप इस अचूक उपाय को जरूर करिएगा ताकि आपके घर से दरिद्रता कोसों दूर चले जाए और आपके घर में धन तथा कर्ज किसी प्रकार का नहीं हो तथा कोई भी प्रकार के समस्याओं से परेशान हो, हर समस्या से आपको मुक्ति मिलेगी, आपके घर में धन धान से समृद्धि होगी। इस वजह से आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा तथा ध्यान से सुनिए, पूरा जरूर सुनिएगा। आधा अधूरा ज्ञान बहुत ही खतरनाक होता है। इस वजह से आप इस वीडियो का मैं जो कुछ भी बातें बताई जा रही आप इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा, पूरा जरूर सुनिएगा, क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान खतरनाक होता है। तो पहला नंबर की बात है, यदि आप कोई भी कार्य करते हैं, आपका कार्य पूरा नहीं होता, अर्थात कार्य में अड़चन आ जाती है, बना काम बिगड़ जाता है, तो आपको बस इस अनोखा उपाय को करना है ताकि आपका कार्य रुके ही नहीं, आपके कार्य में किसी प्रकार का रुकावट ना हो। करना क्या है, आपको एक लोटा जल लेना है, तांबे का लोटा हो या पीतल का लोटा तो अति शुभ होता है, ठीक है। एक लोटा जल और उसमें क्या करना है, do ilayachi डाल देना है, ठीक है। वो तांबे के लोटे में एक लोटा जल भरना है, उसमें do ilayachi डाल देना है। उसके बाद से आपको क्या करना है, इस लोटे के जल को आधे घंटे रखने के बाद इसको एक बर्तन में रख करके उबालना है।
ठीक है, ना रखते हैं तो भी कोई बात नहीं, आपको उबालना है। ठीक है, उबालने के बाद जब यह पानी आधा हो जाए, अर्थात पूर्ण रूप से उस इलायची का प्रभाव उसमें हो जाए, तो आपको इस पानी को लेकर के एक बाल्टी पानी में डाल देना है। एक बाल्टी पानी में डालने के बाद आपको सुबह के समय में इस काम को करना है, स्नान करना है। और स्नान करते समय आपको एक मंत्र का उच्चारण करना है, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली। ध्यान से सुनिए, ओम जयंती मंगला काली भद्रकाली। बस इस मंत्र को उच्चारण करना है। इस काम को आपको शुक्रवार के दिन करना है। यदि आप इस उपाय को शुक्रवार के दिन करते हैं तो आपका शुक्र ग्रह मजबूत हो जाएगा और आपके जीवन में सुख समृद्धि शांति बढ़ेगी, जिसकी वजह से आपका कोई भी कार्य जो है रुका होगा वह कार्य चल पड़ेगा। हर प्रकार के कार्य में आपको किसी प्रकार का कोई अड़चन नहीं होगा, कोई रुकावट नहीं आएगा। दूसरा नंबर की बात है, यदि आप आर्थिक संकट से परेशान हो, पैसों की तंगी है, पैसों को लेकर के समस्या है, आपके घर में पैसों की वजह से झगड़े हो जाते हैं, तो बस आप इस उपाय को कर लीजिएगा। बहुत ही लाभकारी उपाय है। आपके घर में पैसे नहीं टिकते हैं तो बस करना क्या है आपको, आपके पास पर्स होगा, चाहे महिला हो या पुरुष हो, आप पर्स में हमेशा पांच hari ilayachi रखा करिए। ये पांच hari ilayachi रखना बहुत ही शुभ, बहुत ही लाभकारी प्रभाव होता है। आपके पर्स में कभी पैसे की कमी नहीं होगी। या आपको किसी गरीब को, किसी गरीब को एक रुपया दान कर दे या एक इलायची खिला दे, इसके भी अच्छा प्रभाव आपके जीवन में दिखाई देता है। तीसरा नंबर की बात है, शुक्रवार के दिन करना है या गुरुवार के दिन इस उपाय को करना है। पहले ध्यान से सुन लें, इस उपाय को शुक्रवार के दिन करना है या गुरुवार के दिन करना है। यदि गुरुवार के दिन करते हैं तो अति अच्छा प्रभाव मिलता है, क्योंकि गुरुवार का दिन भगवान विष्णु तथा माता लक्ष्मी, क्योंकि भगवान विष्णु की पत्नी माता लक्ष्मी का दिन होता है। तो आपको करना क्या है, पांच chhoti ilayachi लेना है, ठीक है, पांच chhoti ilayachi, उसको पीला कपड़ा, क्योंकि पीला कपड़ा भगवान विष्णु का ही होता है, तो पीला कपड़ा में बांध देना है, ओके। और लेकर के इस पीले कपड़े को ले जा करके मंदिर में, यदि भगवान विष्णु का कहीं अगल बगल में मंदिर होता तो अति शुभ है, लेकिन अगर हनुमान जी का भी मंदिर या चाहे कोई भी मंदिर हो, वहां पर किसी भिखारी को या किसी भिक्षुक को या किसी गरीब को यदि इसे आप दान दे देते हैं तो बस आपको इस उपाय को करने से आपके जीवन में मन चाहा वर मिलता है। इस उपाय को पांच गुरुवार करना है, मतलब पांच गुरुवार करें या पांच शुक्रवार के दिन करते हैं।
गुरुवार मतलब बृहस्पति का दिन होता है, मतलब भगवान विष्णु का दिन होता है, शुक्रवार माता लक्ष्मी का दिन होता है। तो कोई भी दिन आप कर लेते हैं, क्योंकि भगवान विष्णु की पत्नी माता लक्ष्मी होती है, तो दोनों दिन में से कोई भी दिन आप कर लें, बहुत ही प्रभावशाली उपाय है। यदि आप इस उपाय को पूर्ण श्रद्धा भाव से करते हैं तो आपके जीवन में जो चाहेंगे, जिसको चाहेंगे, अच्छा वर मिलेगा, मन चाहा वर मिलेगा। जिससे शादी करना चाहते हैं, आर्थिक क्या बोलते हैं, बहुत दिनों से आपका शादी नहीं लग रहा है, विवाह नहीं हो रहा है, आपका अच्छा वर नहीं मिल रहा है, मन चाहा वर नहीं मिला, तो आपको हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट गारंटी है कि आपको मन चाहा वर मिलेगा, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। चौथा नंबर की बात है कि आपको इस उपाय को करना है बट के पत्ते। बट के पत्ते मतलब बरगद का पत्ता, ठीक है। यदि आपको शिक्षा में सफलता नहीं मिल रही है, आपका बच्चा हो, आपका लड़का हो, चाहे आपको पढ़ने का मन नहीं करे, यदि आप इस, यदि इस उपाय को खास तरीके से विद्यार्थी करते हैं या किसी भी प्रकार की कोई शिक्षा शैक्षिक संबंधी आप ज्ञान पाना चाहते हैं, तो इस उपाय को करना है आपको। बट के पत्ते मतलब बरगद जिसको बोलते हैं ना, बरगद का पांच पत्ता लेना है, ठीक है। बरगद का पांच पत्ता लेना है और पांचों पत्तों को अच्छे से फ्रेश होना चाहिए, ठीक है, फ्रेश पत्ता, ताज़ा, तो, तो ताकि किसी प्रकार का कोई छिद्र नहीं हो सके। तो बरगद का पांच पत्ता लेना है और पांच मिठाइयाँ और दो दो इलायची हर पत्ते पर रखना है। और इस उपाय को कहाँ पर करना है? पीपल के पेड़ के नीचे करना है, ओके। इस उपाय को पीपल के पेड़ के नीचे करना है। क्या करना है आपको? पांच बरगद के पत्ते पीपल के पेड़ के नीचे पहले बिछा लीजिए, उसके बाद एक एक मिठाइयाँ सब पर रख दिया, उसके बाद से दो दो इलायची रख दीजिए, ठीक है। पीपल के पेड़ के नीचे यदि आप करते हैं और जब करने के बाद आप वहाँ पर बैठ करके पीपल के पेड़ के नीचे आपके अंदर जो कुछ भी मनोकामना है, हे भगवान आप मुझे शिक्षा में वृद्धि दें, सब कुछ करें, ठीक है, जो कुछ भी आपके मन की इच्छा है वहाँ पर बोलिए। लेकिन इस उपाय को करने से शिक्षा में ही ज़्यादा प्रभावशाली गुण दिखाई देते हैं। और जब घर आते समय आपको पीछे नहीं देखना, पीछे मुड़ करके बिल्कुल ही नहीं देखना, सीधे घर चले आइए। पांचवा नंबर की बात है, यदि आप नौकरी से परेशान हो, नौकरी नहीं लग रही हो, इंटरव्यू बार बार देने जा रहे हैं, इंटरव्यू पास नहीं हो रहे हैं, तो बस आपको इस उपाय को करना है और कुछ ही दिनों के अंदर ही आपको इसके परिणाम दिखाई देने लगेंगे। तो करना है क्या है आपको, नौकरी या व्यापार को बढ़ाने के लिए, नौकरी में पदोन्नति करने के लिए इस उपाय को करना है। हरे कपड़े में आपको इलायची बांध देना है, ओके। do ilayachi बांध दीजिए या पांच इलायची बांध दीजिए। हरे कपड़े में पांच इलायची बांध दें और रात को सोते समय तकिए के नीचे रखकर सो जाना है, ठीक है। हरे कपड़े में पांच इलायची के दाने को बांध देना है, ठीक है। वह इलायची का दाना टूटा फूटा नहीं होना चाहिए। और रात में तकिए के नीचे रख करके सो जाए। सुबह उठ करके बाहरी, जो अपने घर का व्यक्ति नहीं हो, जो अपने घर का मेंबर नहीं हो, किसी बाहरी व्यक्ति को यदि आप इस इलायची के दाने को खिला देते हैं तो आपके जीवन में जो नौकरी से समस्याएं हो रही है उस प्रकार की समस्याएं नहीं होंगी। नौकरी व्यापार आपका हंड्रेड का हंड्रेड परसेंट है, चल पड़ेगा।